हे हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अंकित मिश्रा और आप देख रहे हो bloodclotting. और दोस्तों bloodclotting की अगर मैं बात करूँ तो ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा important है और साथ में इस टॉपिक के अंदर हम लोग कई ऐसे फैक्टर्स के बारे में, कई ऐसी चीज़ों के बारे में बात करते हैं जो कि CSIR और ICMR जैसे एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा important होते हैं। दोस्तों bloodclotting जो होता है वैसे ये हर एक लेवल के स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी होता है, चाहे फिर वो नीट का हो, चाहे फिर वो ग्रेजुएशन का हो, या फिर नेट का हो, या फिर ICMR का हो। और ये दोस्तों क्या है कि ये जो clotting factors होते हैं या फिर ये जो हमारा bloodclotting होता है, पूरा का पूरा जो मैकेनिज्म होता है, आप इसको कितना भी बड़ा करके पढ़ोगे ये आपको हर एक लेवल पे हर एक लेवल की तरह की नॉलेज आपको देता है। अगर आप इसको बहुत ही ज़्यादा बड़ा काफ़ी डीप में पढ़ना चाहोगे तो फिर आप उसको पढ़ सकते हो एज अ जीन लेवल पे जा करके, एंजाइम्स वगैरह के फंक्शंस कैसे काम करते हैं, उनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को जान करके आप इसको थोड़ा सा बड़ा इन्हेंस कर सकते हो। लेकिन इस यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करेंगे कुछ स्पेशल clotting factors के बारे में और साथ में किस तरीके से फंक्शन करते हैं, किस तरीके से ये कुछ इनएक्टिव एंजाइम एक्टिवेट होते हैं, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो चीज़ें हैं आपकी bloodclotting की। तो दोस्तों सबसे पहले जानो कि bloodclotting होता क्या है। आपको पता होता है कि हमारे शरीर में तीन तरह के, बेसिकली हमारी बॉडी में तीन तरह के ब्लड हैं, रेड ब्लड सेल्स हैं और वाइट ब्लड सेल्स हैं और प्लेटलेट्स हैं, ठीक है। प्लेटलेट्स जो होती है that's a just part of cells, not a complete cells, ठीक है। मतलब कि एक पार्ट होता है जो कि अगर मैं बेसिकली आपसे बात करूँ तो ज़्यादातर जो हमारी ब्लड है जैसे प्रोड्यूस हिपैटोसाइट्स के द्वारा ये हमारे प्रोड्यूस होते हैं। तो अब ये जो हिपैटोसाइट्स होता है इसी में क्या होते हैं, हमारे बहुत सारे प्लेटलेट्स होते हैं सब और बहुत सारे ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो कि एज अ clotting factor की तरह काम में आते हैं। अब जानिए कि bloodclotting क्या होती है। आपको पता है कि हमारा जो ब्लड होता है वो नॉर्मली एक फ्लूइड के फॉर्म में होता है, मतलब एक मूवेबल फॉर्म में होता है, वो आसानी से मूव कर पाता है। लेकिन ऐसा हो जाए कि जिससे कि हमारा जो ब्लड होता है वो क्या हो जाए, एक थक्का बना ले, या फिर आप बोल लो कहीं पे सारी सेल्स क्या हो जाए, इकट्ठी हो जाए और वो एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बना ले, एक जेली जैसा मटेरियल बना ले, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्लॉटिंग कहते हैं कि ये हमारा ब्लड क्लॉट हो रहा है या फिर ब्लड कॉगुलेट हो रहा है, या फिर इसी चीज़ को हम लोग bloodcogulation का भी नाम देते हैं। तो यहाँ पे मैं एक एक चीज़ आपको बताता हूँ कि आखिर जो ये bloodcogulation है, जो ये लिक्विड वाला लिक्विड स्टेज में जो ब्लड है वो हमारे ये क्लॉट के फॉर्म में कैसे हो जाते हैं, या फिर ये कॉगुलेशन कैसे करते हैं, ये जम कैसे जाते हैं, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। और क्या रोल होता है प्लेटलेट्स का, क्या रोल होता है हमारे डिफरेंट टाइप्स के हिपैटोसाइट्स का, clotting factor का, तो ये सब चीज़ें आपको सामने रखूँगा। सबसे पहले यहाँ पे आपके सामने इधर एक तरफ मैं डायग्राम रखा हूँ, इधर की तरफ कमेंट्स रखे हुए, तो आप कमेंट्स को भी साथ देखेंगे, साथ में आप इस डायग्राम को भी देखते रहेंगे।
सबसे पहले इतनी चीज़ ध्यान रखिए कि हमें जो ये हमारा ब्लड वेसल्स है जो कि ब्रेक है और नीचे की तरफ जहाँ पे हमने क्या किया है कि देखिए येलो येलो कलर के आपको दिखाई दे रहे हैं, दैट्स अ फाइब्रिन। तो ये फाइब्रिन ही होते हैं जो कि बेसिकली हमें बनाना है, क्योंकि यही फाइब्रिन फाइबर्स जो होते हैं यही जा करके यहाँ पे नेट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। जो ये रप्चर वाला एरिया होता है, ब्रेक वाला एरिया होता है, यहीं पर जा करके ये क्या करते हैं, ब्लड के काफ़ी ब्लड सेल्स के मास को इकट्ठा करते हैं और उसको जो है फाइब्रिन के थ्रू एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिससे कि पूरा एरिया जो होता है वो क्या हो जाता है, फिलअप हो जाता है और जिससे कि डैमेज टिश्यू क्या हो जाती है, रिपेयर हो जाती है। तो लेकिन इसको ये फाइब्रिन फाइबर बनाने के लिए जो होता है दोस्तों, इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स एंजाइम की जरूरत पड़ती है, जैसे फाइब्रिनोजन है। फाइब्रिनोजन एक सॉल्यूबल फॉर्म में होता है, ऑलरेडी होता है इनएक्टिव, लेकिन ये कैसा होता है, इनएक्टिव होता है, तो ये सॉल्यूबल फॉर्म में होता है और ये हमारे ब्लड में नॉर्मली मौजूद होते हैं। और इस तरीके से क्या होता है कि थ्रोम्बिन जो होता है, थ्रोम्बिन हमारा जो होता है वो बेसिकली इसको एक्टिवेट करता है, फिब्रिनोजन को कन्वर्ट करता है फाइब्रिन में, ठीक है ना। फाइब्रिन में क्या करता है, इसको कन्वर्ट कर देता है। तो इस तरीके से फाइब्रिन बनता है। लेकिन थ्रोम्बिन बनने के लिए हमें किसकी ज़रूरत है, थ्रोम्बोकाइनेज की ज़रूरत है। और थ्रोम्बोकाइनेज या फिर जिसको हम लोग बोलते हैं थ्रोम्बोप्लास्टिन, इसको बनने के लिए clotting factor की ज़रूरत है, ठीक है ना। जब तक clotting factor अपने सारे रिएक्शंस को सही तरीके से नहीं करेंगे, देखिए इतनी रिएक्शंस आपको पढ़नी है, जब तक ये सारी रिएक्शंस नहीं करेंगे तब तक देखिए यहाँ पे जो हमारा ये बना हुआ है थ्रोम्बोकाइनेज वो नहीं बन पाएगा, ठीक है ना। तो मतलब इतने रिएक्शन पहुंचने के पहले आपको इतनी चीज़ें पढ़ेंगे तो जिसके बारे में मैं बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे अभी हम एक ओवरव्यू के बारे में बात कर लेते हैं। तो उसके बाद दोस्तों clotting factor जो है, जैसे कि कैल्शियम है, आयंस हैं, बहुत सारे इनएक्टिव एंजाइम्स हैं, ये पार्टिसिपेट करते हैं ये पूरे ब्लड के कोगुलेशन के लिए या फिर प्लेटलेट्स बनने के। तो ये सारी चीज़ें, सबसे पहले clotting factor काम करता है, फिर प्रोथ्रोम्बिन बनती है, फिर उस प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन बनते हैं। जब थ्रोम्बोकाइनेज एक्टिविटी होती है तो वहाँ पे हमारे थ्रोम्बिन बनते हैं, थ्रोम्बिन से फिर फिब्रिनोजन बनते हैं और फिर वहाँ पे जाकर के फाइब्रिन बनती है। तो यहाँ पे जो कॉमेंट्स लिखे हुए हैं इसको मैं एक एक करके आपके सामने पढ़ता चलता हूँ, जिससे कि आपकी सारी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाए। इन डैमेज इंडोथेलियल सेल, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इन डैमेज इंडोथेलियल सेल, मैं मार्कर ले ले रहा हूँ, तो आप इसको एक एक करके अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा कि in damage endothelial cell blood contact with collagen fibre. जब मान लो कि कोई पाइप है और हमें कैसे पता लगेगा कि पाइप लीकेज है, जब वहाँ उसमें से पाइप जाए, पानी जाएगा तो वो जहाँ पे लीकेज वाला एरिया है वहाँ से वो वाटर क्या होगा, प्रोड्यूस होगा। तो यही चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है कि जो हमारी डैमेज इंडोथेलियल सेल्स होती है, जब वो वहाँ से जाती है तो आपको पता है कोलेजन, जो हमारा कोलेजन फाइबर्स होता है वो उन्हीं जो यहाँ पे ब्लड वेसल्स की जो वॉल होती है उसमें होती है, और ये ब्लड के कॉन्टैक्ट में आती है तो ब्लड को पता चल जाता है कि ये कोलेजन फाइबर मेरे कॉन्टैक्ट में आई है, मतलब ये जगह क्या हो जाएगी, रप्चर हो गई है।
एक तरीके से कोलेजन फाइबर इसके सिग्नल्स की तरह काम करती है, जिससे कि इसको पता लग जाता है कि यहाँ पे अब हमें कोगुलेशन की प्रोसेस क्या करनी है, स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पे बहुत सारे जो clotting factors होते हैं फिर वो बनने शुरू हो जाते हैं ब्लड के थ्रू। यहाँ पे कहते हैं several clotting factors like calcium ion inactive enzymes synthesize in hepatocytes. जैसे ही पता चलता है कि यहाँ पे ब्रेक है, तुरंत वहाँ पे बहुत सारे clotting factors बनने शुरू हो जाते हैं हिपैटोसाइट्स में। और ये कहाँ पे होता है, release into blood. Hepatocytes basically liver से रिलीज होंगे और यहाँ पे रिलीज इनटू ब्लड कहाँ पे आएंगे, ब्लड में। एंड वेरियस मॉलिक्यूल, ध्यान सुनिएगा, various molecule associated with platelets, और भी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो प्लेटलेट से बाइंड करेंगे, रिलीज्ड बाय डैमेज टिश्यू। और उसके साथ में ध्यान सुनिएगा, जो प्रोथ्रोम्बिन होता है या फिर जो clotting factor होता है, दूसरी तरफ एक तो ब्लड वेसल्स प्रोड्यूस करती है, साथ में जो हमारी टिश्यूज़ होती हैं जो और प्लेटलेट्स होती हैं वो भी क्या करती हैं कि हमारे जो थ्रोम्बोकाइनेज होता है उसको क्या करती है, रिलीज करती हैं। तो इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे यहाँ पे है the fundamental reaction in the clotting of blood is conversion of fibrinogen. एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे देखिए, मैं दिखा दे रहा हूँ, ये आपका आ रहा है इंट्रिंसिक पाथवे, ब्लड वेसल वाला है, और ये हमारा टिश्यू फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे कह रहे हैं कि ये क्या है कि synthesize hepatocytes into blood various molecule associated with platelets released by damage tissue. तो ब्लड वेसल से भी बहुत सारे आएंगे सब्सटेंसेस जो कि प्लेटलेट्स या जो कि ये हमारे थ्रोम्बिन्स वगैरह बनाने में मदद करेंगे, और बहुत सारे आएंगे ब्लड वेसल से भी, ठीक है ना। तो इस तरीके से प्रॉपर जो होती है वो प्रॉपर तरीके से रिपेयरिंग हो जाती है। अगर टिश्यू का है तो टिश्यू में हो जाता है, और ब्लड वेसल्स में है तो ब्लड वेसल्स में हो जाता है। The fundamental reaction in clotting of blood is conversion of fibrinogen. जो नॉर्मल, जो मेन एम है हमारा, जो फंडामेंटल वर्क है, रिएक्शंस है, वो क्यों होना है, conversion of fibrinogen to fibrin में कन्वर्ट हो जाए। इसीलिए ये सारी चीज़ें हो रही है कि ये सब, ये जो एक फंडामेंटल, जो एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये यहाँ पे हो जाए, catalyse by thrombin at the site of injury, ठीक है। जहाँ पे हमारी, आ, जो इंजरी हुई है वो सारी चीज़ें क्या हो जाए, सही हो जाए, वहाँ पे फाइब्रिन अपने नेट का स्ट्रक्चर बना ले। यहाँ पे prothrombinase convert prothrombin into enzyme thrombin. यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, चाहे फिर वो प्रोथ्रोम्बिनेज हो चाहे फिर वो थ्रोम्बोकाइनेज हो, दोनों एक ही काम करते हैं, थ्रोम्बिन को बनाने का काम करते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये क्या होते हैं कि थ्रोम्बिन बेसिकली हमारे बनते हैं और थ्रोम्बिन से हमारे बनते हैं। अब यहाँ पे बात करता हूँ मैं आपसे कुछ clotting factor के बारे में कि इन clotting factors का क्या-क्या काम होता है, और यहाँ पे आपके बगल में जो चार्ट है इसको आप बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान में रखेंगे।
अब अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो आपके सामने दो पाथवेज रखे गए हैं, एक आपका एक्सट्रिंसिक पाथवे है और एक आपका इंट्रिंसिक पाथवे है। अगर मैं बात करूँ सबसे पहले इंट्रिंसिक पाथवे की तरफ, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन इसको समझना जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप ध्यान दें तो इसमें लिखा हुआ है कि मैं आपके सामने इसको देख, अ, पढ़ रहा हूँ और आप इसको बहुत ही ध्यान से इसकी लाइनों को आप पढ़ेंगे ताकि आपको सारी काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाएँ, ठीक है। Intrinsic pathway of blood clotting is more complex than extrinsic pathway. सबसे पहली बात तो दिमाग में ये चीज़ रख लेनी है। उसके बाद the intrinsic pathway is so name because its activators are either in direct contact with blood और कंटेंट विद इन द ब्लड। सबसे पहले इनको हम इंट्रिंसिक पाथवे इसीलिए कहते हैं कि ये डायरेक्ट इनके जितने भी फैक्टर हैं वो डायरेक्ट ब्लड में जा कर के मिलते हैं, मतलब कि डायरेक्टली अटैच्ड होते हैं ब्लड से और ये सीधे जाते हैं और ये इंटरनल पार्ट जैसे ब्लड वेसल्स वगैरह अगर डैमेज होती तो। If endothelial cell become damage, अगर अंदर की सेल इंडोथीलियल सेल अगर डैमेज हो जाती है, blood can come it contact with collagen fibre. जो ब्लड है सबसे पहले इंट्रिंसिक पाथवे ही आपका एक्टिवेट मान लीजिए होगा क्योंकि वो ब्लड है, तो वहाँ पे क्या होगा, जो हमारा ब्लड है मान लीजिए वेसल्स हैं, वेसल्स डैमेज हो गई हैं, तो उस कंडीशंस में क्या होगा कि जो हमारा ब्लड है, वेसल समझ रहे हो ना, पाइप जैसा स्ट्रक्चर, बीच में कहीं से मान लो कि जैसे कि पाइप होती है बीच में आपका छेद हो जाए, तो कहीं से मान लो कि छेद हो गया पर किसी पाइप में, ठीक है ना। अब अगर किसी पाइप के अंदर छेद हो गया तो सबसे पहले जो ब्लड होगी वो कॉन्टैक्ट में आएगी वहाँ के कोलेजन फाइबर के, connective tissue around the endothelial of blood vessels, उनके कॉन्टैक्ट में वो ब्लड आएगी जो हमारी कोलेजन फाइबर है। अगर उसको पता लग गया कि यार ये चीज़ जगह क्या है, डैमेज है, कॉन्टैक्ट विद कोलेजन फाइबर, वैसे तुरंत वो क्या कर देगी, ये clotting factors को एक्टिवेट कर देगी। ध्यान सुनिएगा, कैसे पता चलता है आपको कि कोई पाइप लीक है, जब उस, उस जगह से क्या होता है, वाटर बाहर निकलना शुरू होता है। इसी, इसी तरह से जब कोई टिश्यू डैमेज होती है और ब्लड वहाँ से फ्लो हो रहा होता है, तो जहाँ पे डैमेज एरिया होता है वहीं पे होता है हमारा कोलेजन। क्या होता है, कोलेजन होता है, कोलेजन फाइबर होता है। उसके बाद अगर वो ब्लड कोलेजन फाइबर के कांटेक्ट में आता है तो उसको पता चल जाता है कि जो हमारी टिश्यूज़ है वो क्या हो चुकी हैं, डैमेज हो चुकी है, मतलब कि जो सॉरी जो ब्लड सेल्स हैं वो क्या हो चुकी हैं, डैमेज हो गई, मतलब उतनी दूर पे हमें डैमेज देखने को मिल रहा है। और तुरंत वहाँ पे एक फैक्टर, clotting factor activate होता है जिसका नाम है ट्वेल्व। कौन सा clotting factor है, clotting factor ट्वेल्व। तो इसी तरह चार्ट में देखोगे clotting factor ट्वेल्व क्या होता है। clotting factor ट्वेल्व को हम लोग बोलते हैं हैगमैन फैक्टर या फिर एंटी हीमोफिलिक फैक्टर डी। ये जो हैगमैन फैक्टर होता है जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। और ये जो आपको सबसे पहले रेड ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है ये हमारा है जाइमोजन फैक्टर। कैसा फैक्टर है, जाइमोजन फैक्टर है। और ये जो फैक्टर ट्वेल्व होता है, ये जो जाइमोजन फैक्टर होता है, इसको कन्वर्ट होना होता है एक्टिव फॉर्म में, जिसको, जिसका नाम होता है फैक्टर ट्वेल्व ए। और ये इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे सेरिन प्रोटीएज एंजाइम होते हैं और ये एंजाइम क्या काम करते हैं, जो हमारे एक्स, सॉरी, जो हमारे ट्वेल्व ए जो बन रहा है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और ये ट्वेल्व ए में तभी कन्वर्ट हो पाते हैं, twelve A is serine protease, ये ट्वेल्व ए में तब कन्वर्ट होते हैं जब हमारे जो हैगमैन फैक्टर होते हैं, जब उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें क्या हो जाती हैं, चेंज हो जाते हैं, उनके स्ट्रक्चर में जब हमें काफ़ी चीज़ें चेंज दिखती हैं ट्वेल्व में, तो वो कन्वर्ट हो जाता है एक्टिव फैक्टर ट्वेल्व ए में। दोस्तों अब ये जो ट्वेल्व ए फैक्टर होता है, ये फैक्टर जो होता है वो एक्टिव फॉर्म में होता है और ये पार्टिसिपेट करता है एक फैक्टर और एक्टिवेट करने में जिसका नाम है इलेवन ए, ठीक है ना। ये क्या काम करता है, एक सेरिन प्रोटीएज होता है और ये जो हमारे इलेवन होता है, इलेवन में काफ़ी कुछ क्लीविंग वगैरह करता है, मतलब इसके प्रोटीन में काफ़ी मॉडिफिकेशंस करता है और इसको कन्वर्ट कर देता है एक्टिव इलेवन ए में। किसमें कन्वर्ट कर देता है? एक्टिव इलेवन ए में। जो हमारा एक्टिव इलेवन ए होता है या फिर जो हमारा इलेवन होता है, इसको कौन सिक्रीट करता है? इसको सिक्रीट करती है हमारी लीवर। कौन सिक्रीट करता है? लीवर सिक्रीट करती है। और ये प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट होती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये क्या होती हैं? अगर आप देखो तो ये होती हैं plasma thromboplastin antecedent. Plasma thromboplastin antecedent मतलब कि ये आगे जा करके प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन मतलब जो प्लाज्मा के थ्रू हमारी प्लास थ्रोम्बोप्लास्टिन जो बननी है, इंटरेस्टिंग पाथवे से जो हमारी थ्रोम्बोप्लास्टिन बननी है, ये उसकी शुरुआत होती है। समझ रहे हो मेरी बात कि नहीं? एंटीसीडेंट मतलब आगे जाकर के क्या बनेंगे? थ्रोम्बोप्लास्टिन या थ्रोम्बोकाइनेज बनाएंगे। तो यहाँ से शुरुआत होती है हमारी थ्रोम्बोकाइनेज बनने की, जिसके लिए फैक्टर ट्वेल्व ए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एसोसिएट करता है हमारे आ, जो इलेवन है उसके साथ, उसके साथ में मिलता है और एक्टिवेट करता है इस फैक्टर को, प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट को, ठीक है, जिससे कि ये आगे जा कर के पार्टिसिपेट करेंगे प्रो, प्रो, सॉरी, प्रोथ्रोम्बिनेज या फिर थ्रोम्बोकाइनेज बनाने में। इतनी बात अभी आपको ध्यान में रख लेनी है, धीरे धीरे इत्मीनान से हम बातों को सुनते चलते हैं। अगेन क्या होगा, इस चीज़ को हमें एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान देना है कि आखिर क्या चीज़ें ये करते हैं। जो फैक्टर टेन ए होता है वो एक एक्टिवेटेड फैक्टर होता है, ठीक है ना, जो कि किसको एक्टिवेट करता है, ये एक चीज़ को और एक्टिवेट करता है। मतलब ये जो इलेवन ए होता है ये बाद में जाकर के एक्टिवेट करता है फैक्टर नाइन को। किसको एक्टिवेट करेगा? फैक्टर नाइन। मैंने कहा कि जो हमारा ए है ये सेरिन प्रोटीएजेस हैं। सेरिन प्रोटीएजेस मतलब इलेवन ए जो है वो भी क्या है, हमारा सेरिन प्रोटीएजेस है, ये भी एक्टिव फॉर्म में है। ये काम करेगा क्या, ना, नाइन के साथ में आएगा, फैक्टर नाइन के साथ में आएगा। Factor nine is what? Factor nine is Christmas factor और प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन एंटीसीडेंट ये भी होता है। मतलब इसका भी काम आगे जाकर के क्या होता है, बनाना थ्रोम्बोकाइनेज को। तो फैक्टर जो नाइन होता है इसको हम लोग क्रिसमस फैक्टर कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये एक क्रिसमस जो था वो नाम के लड़के के अंदर इसको रिकॉर्ड किया गया। ये फैक्टर के ना होने से उसमें हमें हीमोफीलिया बी, ठीक है ना, हीमोफीलिया बी जो डिजीज़ है वो देखने को मिलती है, इसीलिए हमने इसका नाम ये रख दिया। लेकिन ये बेसिकली इसका रोल जो अगर बात करूँ तो ये हमारा थ्रोम्बोकाइनेज बनाने के लिए काम में आएगा। और ये फैक्टर एक्टिवेट तब होगा जब इलेवन ए इसके, किसके इलेवन ए जो है वो किसमें मॉडिफिकेशन करेगा, फैक्टर नाइन में। जब फैक्टर नाइन में मॉडिफिकेशंस करेगा तो फैक्टर नाइन में कुछ मॉडिफिकेशन ज़्यादा नहीं करता ये, बस वहाँ पे ये क्या करता है कि इसके कुछ एरिया को, जैसे मान लो आर्जिनिन है, एलानिन है और ये और आर्जिनिन वैलिन पेप्टाइड बॉन्ड्स, इनमें कुछ क्लीविंग करता है, कुछ मॉडिफिकेशन करता है, जिससे कि ये अगेन कन्वर्ट हो जाते हैं फैक्टर नाइन ए में। किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? फैक्टर नाइन ए में। दैट्स फैक्टर नाइन ए जो होता है ये जाकर के आगे जो है मिलता है factor complex with factor eight A के साथ में ये मिलता है, कॉम्प्लेक्स बनाता है और ये एक्टिवेट कर देता है फैक्टर टेन को।
मतलब फैक्टर नाइन ए कॉम्प्लेक्स बनाता है फैक्टर एट ए के साथ में। फैक्टर एट क्या होता है? That's anti haemophilic factor होता है, जो कि फैक्टर नाइन से एक्टिवेट होकर के क्या बन जाता है, उसके साथ में एक्टिवेट, उसके साथ में एक कॉम्प्लेक्स बनाता है, एक्टिवेट फॉर्म में आता है और ये कन्वर्ट हो जाता है हमारे, ये एक्टिवेट करने का काम करता है फैक्टर टेन को फैक्टर टेन ए में, ठीक है ना। That's a prothrombinase factors ten A, मतलब कि थ्रोम्बोकाइनेस फैक्टर टेन ए में कन्वर्ट करने के काम में आता है। दूसरी तरफ क्या होता है दोस्तों, अगर मैं एक्सट्रिंसिक पाथवे की बात करूं तो यहाँ के बाद जो टेन ए बनने के बाद सारी पाथवे दोनों में कॉमन होती, चाहे फिर वो टिश्यू फैक्टर हो, चाहे फिर वो एक्सट्रिंसिक फैक्टर हो, चाहे फिर वो हमारी इंट्रिंसिक फैक्टर हो, दोनों एरिया में काम जो होता है वो फिर कॉमन सा हो जाता है, क्योंकि इधर से हमारी टिश्यू फैक्टर, जैसे यहाँ पे हमारा नाइन ए बनता है तो इधर से हमारी टिश्यू फैक्टर रिलीज़ होना शुरू होती है। जब ये टिश्यू फैक्टर रिलीज़ होती है तो टिश्यू फैक्टर थ्री होता है। क्या होता है? टिश्यू फैक्टर थ्री। तो थ्री को देखोगे अगर आप तो यहाँ पे है टिश्यू थ्रोम्बोप्लास्टिन। टिश्यू भी क्या करती है, थ्रोम्बोप्लास्टिन सिक्रीट करना शुरू कर देती है, T F three three secrete करना शुरू करती है थ्रोम्बोप्लास्टिन को। और थ्रोम्बोप्लास्टिन जो होता है वो बेसिकली ऐड होता है हमारे आ, जो एक्टिवेटेड सेवन ए होता है। सेवन क्या होता है? दैट्स अ प्रो कन्वर्टिन। और ये प्रो कन्वर्टिन जो एक्टिव फॉर्म में होता है इसके साथ में ये बाइंड करते हैं टिश्यू फैक्टर और ये एक्टिवेट कर देते हैं हमारे एक्स को कन्वर्ट करते हैं हमारे, मतलब कि जो टिश्यू फैक्टर होते हैं वो हमारे एक्स फैक्टर, ठीक है। अब इसको चाहे टेन फैक्टर बोलो या फिर थ्रोम्बोकाइनेज बोलो, इसको एक्टिव कर देते हैं। थ्रोम्बोकाइनेज को क्या कर देते हैं, एक्टिव फॉर्म में लाते हैं और इसको दोबारा से कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। कौन कौन हमारे फाइव ए हैं और नाइन ए हैं और ये टेन है, टेन ए हैं और फाइव ए। ये आपस में टेन ए और फाइव ए जो हैं ये आपस में कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। ये सभी आपस में मिल करके सेवन ए, टेन ए और फाइव ए और ये नाइन ए, ये आपस में कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और ये कॉम्प्लेक्स आगे जा करके बन जाता है थ्रोम्बोकाइनेज। और यही थ्रोम्बोकाइनेज जो है आगे परफॉर्म करता है फंक्शन। क्या परफॉर्म करता है? ये हमारे प्रोथ्रोम्बिन टू को कन्वर्ट कर देता है प्रोथ्रोम्बिन टू ए में, ठीक है ना। इसके प्रोटीन्स में कुछ मॉडिफिकेशंस करता है प्रोथ्रोम्बिन में और फिर ये प्रोथ्रोम्बिन कन्वर्ट हो जाता है थ्रोम्बिन में, ठीक है ना। थ्रोम्बोकाइनेज बन गई आपकी यहाँ पे, और जब थ्रोम्बोकाइनेज बन गई तो उसने क्या किया कि थ्रोम्बिन को, प्रोथ्रोम्बिन को कन्वर्ट कर दिया थ्रोम्बिन में। देन जब प्रोथ्रोम्बिन कन्वर्ट हो गया थ्रोम्बिन में तो आपको पता है जो थ्रोम्बिन है वो एक एक्टिवेटेड फॉर्म है, एक्टिव फॉर्म है, ये हमारे फिब्रिनोजन को कन्वर्ट कर देता है फाइब्रिन में। clotting factor जो फिब्रिनोजन होता है वन, उसको clotting factor वन को कन्वर्ट कर देता है clotting factor वन ए में, मतलब कि फिब्रिनोजन को कन्वर्ट कर देता है फाइब्रिन में। और जब एक बार फाइब्रिन बन जाती है तो अगेन वहाँ पे जो नेट लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो पाइप मैं आपको कह रहा हूँ, वहाँ पे फाइब्रिन बनना धीरे धीरे शुरू हो जाती है। जब वहाँ पे फाइब्रिन बनती है तो वहाँ पे हमारा एक फैक्टर और पाया जाता है जिसका नाम है फैक्टर थर्टीन।
क्या नाम है, फैक्टर थर्टीन होता है। और फैक्टर थर्टीन वहाँ पे इनएक्टिव फॉर्म में होता है और जब हमारा फाइब्रिन वहाँ पे बनता है तो ये फैक्टर्स भी क्या होते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं और एक को फैक्टर की तरह काम करते हैं, जैसे यहाँ पे फाइव ए कर रहा है प्रोथ्रोम्बिनेज के साथ में या फिर थ्रोम, थ्रोम्बोकाइनेज के साथ में, ये एक प्रोथ्रोम्बिन के साथ में ये एक को फैक्टर की तरह काम में आएगा, जो हमारा थ्रोम्बोकाइनेज है उसके साथ में फैक्टर को फैक्टर की तरह काम में आएगा और कन्वर्ट करेगा प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में। उसी तरीके से यहाँ पे भी एक को फैक्टर की तरह काम करेंगे और को फैक्टर की तरह ये हमारे फाइब्रिन के साथ में जब भी बाइंड करेंगे तो अगेन क्या हो जाएगा कि जो हमारा जो फाइब्रिन है वहाँ पे क्लॉटिंग जो होगी वो स्टेबलाइज हो जाएगी और जो हमारी फाइब्रिन है वो बननी शुरू हो जाएगी और जब तक वो रिपेयर नहीं हो जाती हैं तब तक ये प्रॉपर वहीं पे रहती हैं और फिर वहाँ पे हमारी जो रेड ब्लड सेल्स वगैरह हैं वो आती हैं और अपना फंक्शन परफॉर्म करती हैं और प्रॉपर जब ब्लड वेसल्स हो जाती हैं फिर ये सारे जो भी फैक्टर्स हैं, जितने भी फैक्टर्स कॉम्प्लेक्सेस वहाँ पे बने हुए होते हैं वो वहाँ से रिमूव हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं, डिग्रेडेड हो जाते हैं और जो, जो मैकेनिज्म होता है हमारे सेल का कि किसी भी एक चीज़ को क्या कर देती हैं, अपने साथ में छोटे छोटे पार्टिकल्स में तोड़ करके फैगोसाइटोसिस के द्वारा उसको बाहर कर देना। तो ये क्या करती हैं कि ये वही यहाँ वहाँ पे फंक्शन परफॉर्म होता है। ये क्या कर देती हैं कि उसको एक्सोसाइटोसिस के थ्रू या फिर उसको फैगोसाइटोसिस के थ्रू छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करती हैं और ब्रेक करने के बाद उन्हें यूटिलाइज़ कर लेती हैं या फिर उन्हें सेल के बाहर रिमूव कर देती हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे बहुत सारे जो हमारे फैक्टर्स होते हैं वो काम में आते हैं और ये सारे फैक्टर्स को आपको याद करना पड़ेगा। यहाँ पे कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हीमोफीलिक फैक्टर जो होता है वो आप यहाँ पे ध्यान रखोगे। जैसे यहाँ पे एक एंटी हीमोफीलिक फैक्टर ए होता है जो कि हीमोफीलिया ए होता है। अगर अभी एक चीज़ मैं और आपको यहाँ पे बता देना चाहूँगा जो इंपॉर्टेंट है, जो कि थोड़ा सा आपको समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पे जितने भी आपके फैक्टर्स हैं ये किसी न किसी जीन के द्वारा कोड हो रहे हैं, ठीक है ना। ध्यान सुनिएगा, ये जितने भी आपके यहाँ पे फैक्टर आपको दिखाई दे रहे हैं ये किसी न किसी जीन के द्वारा कोड हो रहे हैं। तो आप एक बार गूगल खोलिएगा अगर आप चाहते हो थोड़ा सा तो, और एक चार्ट डाउनलोड करिएगा, या फिर मैं इसी video के लास्ट में आपको देख दिखा दे रहा हूँ कि जो चार्ट होता है हमारा, ये चार्ट क्या होता है कि आपको ध्यान में रखना है कि कौन से फैक्टर्स जो होते हैं वो हमारे कौन से जीन एक्टिवेट, क्योंकि अगर उन जीन के अंदर म्यूटेशन हो जाता है तो फिर जाहिर तौर पे वो फैक्टर कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, अफेक्टेड होगा। और मान लीजिए कि अगर मैं फैक्टर एट को हटा दूँ, मान लीजिए यहाँ पे फैक्टर एट ए है, ठीक है, क्या है, एट ए है, जो कि किसके साथ में जुड़ा है, हमारे फैक्टर नाइन के साथ में जुड़ा हुआ है। और ये फैक्टर नाइन है, जब इसके साथ अगर इसको मैं हटा दूंगा तो जाहिर तौर पे एंटी हीमोफिलिक फैक्टर एट जो है वो नहीं बन पाएगा और कॉम्प्लेक्सेस नहीं बनेगा, तो आगे की प्रोसीजर में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, प्रॉपर तरीके से नहीं होगा, जिससे कि हीमोफीलिया जैसे डिजीज़ होने की संभावना। और हीमोफीलिया के बारे में आप सभी जानते हो कि हमारी जो ब्लड है उसकी ब्लीडिंग रुकती नहीं है। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूँ हीमोफीलिया बी की, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा एंटी हीमोफिलिक फैक्टर बी। तो अगर इसमें मतलब कि नाइन में अगर किसी तरह की प्रॉब्लम होती है तो एंटी हीमोफिलिक फैक्टर बी हमें देखने को मिलता है। आशा दोस्तों bloodclotting का ये video आपको पसंद आया होगा। इस चार्ट को आप ध्यान में रखिएगा और पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आगे अगर और भी बताइएगा, अगर आपको bloodclotting के और भी ज़्यादा डीप video चाहिए तो उसके लिए आप ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके कि क्या और आप कुछ जानना चाहते हो, तो मैं इसके ऊपर एक और video बनाऊंगा। Thank you very much.